Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों, जैसा कि आप लोग यहां पर देख पा रहे हैं, अलविदा राजू। देश के मशहूर कॉमेडियन raju srivastav जी हमारे बीच में नहीं रहे। इसके पीछे कारण है Heart Attack. तो इस वीडियो में हम लोग पूरे जानेंगे, पूरे साइंटिफिक मैनर में देखेंगे कि Heart Attack होता क्यों है, है ना, इसके क्या कारण होते हैं, कैसे पता पड़ेगा कि Heart Attack आया है, बेसिकली सिम्टम्स हम लोग बात करेंगे। और आपने एक वर्ड और सुना होगा, कार्डियक अरेस्ट। तो कार्डियक अरेस्ट और Heart Attack के बीच में डिफरेंस भी हम लोग जानेंगे। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, काफी बुरी खबर है, सभी जगह आप लोगों को यह खबर देखने को भी मिल रही होगी कि raju srivastav जी हमारे बीच में नहीं रहे, raju srivastav जी हमारे बीच में नहीं रहे। ठीक है, तो एक्चुअल में हुआ क्या था, इनको Heart Attack आया था और इनका बयालीस दिन से इनका इलाज चल रहा था। तो आज इन्होंने अंतिम सांस ली है, दिल्ली में ही इनका इलाज चल रहा था एम्स में। चलिए तो बात करते हैं raju srivastav जी के बारे में। जैसा कि मैंने बताया, एक मशहूर कॉमेडियन थे। इनको दोस्तों गजोधर नाम से भी जाना जाता था। इनका जब भी ये कॉमेडी करते थे, गजोधर नाम का इन्होंने बहुत ज्यादा प्ले करा है। गजोधर नाम से, गजोधर नाम का जो कैरेक्टर है इन्होंने बहुत प्ले करा है, जो कि बहुत ज्यादा फेमस हुआ है। तो इस वीडियो का उद्देश्य पूरा साइंटिफिक मैनर में समझना होगा कि कौन-कौन सी चीज है जो Heart Attack से आप लोग के लिए रिलेटेड है। और एक बहुत मैं आप लोगों को फैक्ट बताऊं कि इनको जो Heart Attack आया था वो एक्सरसाइज करते हुए आया था। तो जो जनरल प्रिस्क्रिप्शन होता है कि एक्सरसाइज करनी चाहिए, एक्सरसाइज करनी चाहिए, और इनको Heart Attack आए हैं वो एक्सरसाइज करते हुए आए हैं। तो किस प्रकार एक्सरसाइज और Heart Attack एक दूसरे से संबंधित है, ये भी आप लोगों को इस वीडियो में समझ में आ जाएगा। तो पूरा मैं इंडेक्स बताता हूं इस वीडियो में हम लोग क्या-क्या समझने वाले हैं कि फंक्शन ऑफ हार्ट, हमारा हार्ट का काम क्या होता है, इसके बाद में Heart Attack होता क्या है और इसके कॉजेज क्या है, किस वजह से Heart Attack आता है, डिफरेंस क्या होता है heart attack and cardiac arrest में, और लास्ट में हम लोग इनके सिम्टम्स देखेंगे। चलिए तो डिस्कस करते हैं। पहले हम लोग हार्ट के बारे में समझते हैं। जैसे आप लोग देखते होंगे, है ना, व्हाट्सएप के इमोजी वगैरह में कुछ इस प्रकार का आइकन बना होता है हार्ट के लिए, बट एक्चुअली में आपका जो हार्ट होता है देखने में वो ऐसा होता है। हार्ट की स्टडी को हम लोग बोलते हैं कार्डियोलॉजी, और वो मतलब हार्ट के स्पेशलिस्ट को, डॉक्टर को हम लोग बोलते हैं कार्डियोलॉजिस्ट। अब हार्ट आप लोगों को मिलेगा कहां पर, जो हमारे दो लंग्स होते हैं ना, फेफड़े, उसके बीच में आप लोगों को मिलेगा। तो ये जो आप लोगों का लेफ्ट साइड है ना, थोड़ा सा लेफ्ट साइड की ओर ही ज्यादा आप लोगों का क्या होता है, शिफ्टेड होता है, बिल्कुल एग्जैक्ट मिडल में नहीं होता। हार्ट आपका पूरा मस्कुलर ऑर्गन है, केवल मांसपेशियों का बना हुआ है, इसमें कोई भी हड्डी नहीं है। जैसे आपके नाक में हड्डी है, आपके फिंगर में हड्डी है, इसमें कोई भी हड्डी नहीं है। अब हार्ट का कार्य क्या है देखिए, समझिए। हार्ट का काम होता है ब्लड को पंप करना, तो ब्लड को हर अंग तक पहुंचाना। अब ब्लड हर अंग तक जाना क्यों चाहिए, क्योंकि आपके हर अंग को एनर्जी की जरूरत होती है, और एनर्जी उनको किससे मिलती है, ऑक्सीजन से मिलती है। तो बेसिकली ब्लड आप लोगों का हर अंग तक जाएगा ना, तो वो अपने अंदर ऑक्सीजन हर अंग तक पहुंचा देगा। और साथ में ऑक्सीजन ही नहीं है ना, बहुत सारे पोषक तत्व भी आपको हर अंगों तक पहुंचाना जरूरी होता है। तो ये सारे कार्य किसके द्वारा होता है, आपके हार्ट के द्वारा होता, हार्ट के द्वारा होता है, क्योंकि हार्ट ब्लड को पंप कर रहा है तो ब्लड आपके हर अंग तक पहुंच जाएगा इस हार्ट के द्वारा। ठीक है, चलिए अब देखो जैसे कि मैं आपको बता रहा हूं कि ये जब हार्ट ब्लड को पंप करता है तो इस दौरान आपके हार्ट में कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन होता है, जैसा कि आप लोग यहां पर देख पा रहे हो। तो यहां पर कुछ वॉल्स आप लोग देख रहे हो, ये खुलते हैं बंद होते हैं। तो डॉक्टर, जब भी आप डॉक्टर के पास में जाओगे तो बेसिकली आपके हार्ट की फंक्शनिंग को चेक करने के लिए वो स्टेथोस्कोप लगाता ना, तो स्टेथोस्कोप से क्या करते हैं वो ये आवाज सुनते हैं। जब भी आपके हार्ट में कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन होता है एक आवाज होती है, और इस आवाज को हम लोग, ये जो आवाज आती है वो लब डब का साउंड आता है। हम लोग को लगता है दिल धक धक करता है, धक धक नहीं करता, वो लब डब करता है। और लब डब कब करेगा, जब आप लोगों का हार्ट में कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन ये होगा, ठीक है। अब बात करते हैं Heart Attack आ क्यों रहा है। जैसे आप लोगों के हर अंग को ऑक्सीजन युक्त रक्त की जरूरत होती है, वैसे ही आप लोगों के हार्ट को भी तो जरूरत है, क्योंकि इसको भी तो एनर्जी चाहिए होती है। तो इसको जो एनर्जी पहुंचती है, आप लोग देख रहे हो छोटी छोटी ब्लड वेसल्स है, जिसे आप लोग बोलते हैं कोरोनरी आर्टरी, हिंदी में कोरोनरी धमनी। तो ये ही ऑक्सीजन युक्त रक्त आपके हार्ट तक लेकर जाती है। तो ऑक्सीजन अगर आप लोगों के हार्ट तक पहुंचेगा तो आपका हार्ट प्रॉपरली कार्य करेगा। लेकिन अगर आप लोगों की ये कोरोनरी आर्टरी जो आपकी मसल्स में है ना, हार्ट की मसल्स में ऑक्सीजन लेकर जा रही है, अगर इसमें ब्लॉकेज हो गया तो हार्ट के पास में ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाएगी, ये ढंग से कार्य नहीं कर पाएगा। इसी कंडीशन को बोलेंगे Heart Attack. तो बेसिकली ये ब्लॉकेज क्यों हो रहा है, जैसे मान लीजिए आप लोग फैट वाली चीज ज्यादा खा रहे हो, कोलेस्ट्रॉल वाली चीज ज्यादा खा रहे हो, तो ये आप लोगों के यहां पर जमा हो जाता है, जिसकी वजह से Heart Attack आता है, ठीक है। तो उसका मेन कारण है the blockage is usually due to buildup of fat. आप फैट वाली चीज ज्यादा खा रहे हो, कोलेस्ट्रॉल वाली चीज ज्यादा खा रहे हो, तो इसमें जमा हो जाता है, जिसकी वजह से ब्लड आगे फ्लो नहीं हो पाएगा, आगे ऑक्सीजन वाला ब्लड नहीं पहुंच पाएगा। तो ऑक्सीजन वाला ब्लड नहीं पहुंचेगा तो आपका हार्ट कार्य कैसे करेगा, इसी कंडीशन को हम लोग बोलते हैं Heart Attack, ठीक है। अब इसके सिम्टम्स की अगर बात करें, कैसे पता लगेगा कि इंसान को Heart Attack आ गया, इसके जनरल सिम्टम्स क्या देखने को मिलते हैं। एक तो टाइटनेस और पेन इन द चेस्ट, छाती में आप लोगों का थोड़ा सा टाइटनेस होगा, पेन होगा, दर्द होगा चेस्ट में। Abnormal heart beat, heart beat abnormal काम करेगी बहुत ज्यादा आप लोगों का, मान लो कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन, कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन आप लोग के हार्ट में देखने को मिलेगा, एंजाइटी होगी। तो ये क्या है, कुछ सिम्टम्स है। अब बात करते हैं Heart Attack और कार्डियक अरेस्ट में डिफरेंस क्या है। देखो Heart Attack तो मैंने आप लोगों को बताया कि आप लोगों का जो हार्ट है इस पे, इसमें जब ऑक्सीजन युक्त रक्त नहीं पहुंच पाता अलग-अलग जगह, तो इसको एनर्जी नहीं मिलेगी, ये काम नहीं कर पाएगा, इसको बोलेंगे Heart Attack. कार्डियक अरेस्ट क्या होता है, ये प्रॉब्लम तो सर्कुलेशन की वजह से आ रही है कि यहां पर वो ऑक्सीजन का सर्कुलेशन प्रॉपरली नहीं हो पाया। कार्डियक अरेस्ट क्या है, जब आपका हार्ट होता है ना, वो क्या करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है, रिलैक्स करता है। तो अगर किसी कारणवश ये कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन नहीं कर पा रहा, तो इस वाली कंडीशन को हम लोग कार्डियक अरेस्ट बोलेंगे। आपका हार्ट ही काम करना एकदम से बंद कर दिया, तो that is the cardiac arrest, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं इसका प्रिवेंशन कैसे रोका जा सकता है Heart Attack को, जो इतनी खतरनाक समस्या है। इसका क्या है, हेल्दी डाइट, खाना आप लोग अच्छा खाइए, कोलेस्ट्रॉल वाला खाना ना खाइए, क्योंकि जो कोलेस्ट्रॉल वाला जैसे बर्गर पिज्जा वगैरह, इनमें काफी मात्रा में कोलेस्ट्रॉल हो जाता है, जो कि क्या करता है, रक्त ब्लड जिन वेसल्स में फ्लो होता है ना, उसमें क्या हो जाता है, जम जाता है।
जिसकी वजह से ब्लड आप लोगों का प्रॉपरली फ्लो हो नहीं पाएगा, आपके हार्ट तक प्रॉपरली ब्लड, ये ऑक्सीजन वाला ब्लड पहुंच नहीं पाएगा, जिससे आपके हार्ट को ऑक्सीजन एनर्जी नहीं मिलेगी। दोस्तों प्रॉपरली एक्सरसाइज करिए। अब आप लोग बोलेंगे कि जिम में जाने से ही तो Heart Attack हुआ, तो क्यों हुआ? देखो एक्चुअली मैं इसका कारण आपको बताता हूं। जब आप लोग जिम करते हैं आपकी बॉडी को एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, एनर्जी की ज़्यादा रिक्वायरमेंट है तो ऑक्सीजन आप लोगों का प्रचुर मात्रा में सब जगह पहुंचना चाहिए। लेकिन अगर आपकी आर्टरी में ब्लॉकेज है, है ना, हार्ट की आर्टरी में ब्लॉकेज है, तो आपके हार्ट को भी ऑक्सीजन की जरूरत है, बट उस तक पहुंच ही नहीं पा रहा, तो Heart Attack आ जाएगा। तो जो, जो हार्ट से जो पहले से पीड़ित है ना, उनको दोस्तों बिल्कुल एक सीमित मात्रा में ही एक्सरसाइज करनी चाहिए। और बाकी के जो लोग हैं जो बिल्कुल नेचुरली जिनके कोई प्रॉब्लम नहीं है, जिनकी आर्टरी वगैरह में कोई ब्लॉकेज नहीं है, उनको प्रॉपरली एक्सरसाइज करनी चाहिए। स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए, एल्कोहल बिल्कुल भी कंजम्पशन ना करें, क्योंकि अल्कोहल से आप लोगों का लीवर खराब होता है और लीवर का काम होता है जो फैट आप लोग खा रहे हो उसका डाइजेशन करना। तो अगर फैट का डाइजेशन नहीं होगा तो वो भी आप लोगों की आर्टरी में एक्यूमुलेट होना, जमा होना स्टार्ट हो जाएगा। और कुल मिला के स्ट्रेस न लीजिए, क्योंकि जब आप लोग स्ट्रेस लेते हैं तब भी आप लोगों की जो ये ब्लड की वेसल्स है, रक्त की नलिका है, उसमें संकुचन होता है, जिसकी वजह से Heart Attack आने के चांसेस रहते हैं। ठीक है, अब इसके लिए क्या कुछ फर्स्ट एड है क्या, है ना? फर्स्ट जैसे मान लीजिए किसी को आ गया तो क्या उस समय क्या उनको ट्रीटमेंट दे सकते हैं। जैसे अगर हम लोग बात करें, इसके लिए होता है चेस्ट कंप्रेशन। चेस्ट पे, चेस्ट को आप लोग दबाओ, चेस्ट को दबाइए। जैसे मान लीजिए हार्ट काम नहीं कर रहा तो चेस्ट को जब आप लोग दबाओगे तो थोड़ा सा वो वर्किंग उसकी स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, तो एडल्ट में अगर हम लोग बात करें तो इसको दो हाथों से दबाना, दो हाथों से दबाना है। चाइल्ड की बात करें, बच्चे की, तो केवल एक हाथ से दबाना है। इन्फेंट की बात करें, शिशु की बात करें, तो उसको केवल दो उंगली से दबाना है। ठीक है, इस प्रकार से दबाना है कि बॉडी दो इंच तक अंदर जाए, है ना, दो इंच तक अंदर घिसे, अंदर धसे। चाइल्ड में भी दो इंच तक, जबकि इन्फेंट शिशु की बात करें डेढ़ इंच तक ही अंदर धसनी चाहिए। इस प्रकार से आप लोगों को कंप्रेशन करना है। ये कुछ आ, कुछ मैं बोलूं रेट दी गई है कि किस प्रकार से थर्टी चेस्ट कंप्रेशन होना चाहिए at the rate of hundred per minute, है ना, मतलब एक मिनट में सौ बार कंप्रेशन हो, इस प्रकार से रेट होनी चाहिए। तो ये कुछ फर्स्ट एड है जिसका इस्तेमाल किया जा सकता है अगर कोई व्यक्ति को Heart Attack आया है। तो दोस्तों ये वीडियो था, I hope आप लोगों को सारी जान, जानकारी समझ में आई होगी। तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। साइंस अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए पढ़ना चाहते हो तो साइंस का कंप्लीट कोर्स है मात्र और मात्र सात सौ निन्यानवे में, है ना। यहां पर आप लोगों को टेस्ट सीरीज भी फ्री मिलेगी जिसका अलग से प्राइस है दो सौ निन्यानवे। कोर्स लेंगे उसके साथ में टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, एक साल की वैलिडिटी है, सारी आप लोगों को शानदार पीडीएफ। ज्वाइन कैसे करना है, प्ले स्टोर पर जाइए, Science Magnet App इंस्टॉल करिए, इसके कोर्स वाले सेक्शन में जब आप लोग जाओगे तो यहाँ पर आपको एक कोर्स मिल जाएगा, बाय नाउ आप लोग कर लीजिए। Thank you so much. Video को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। Thank you so much.